यात्रा जापान की Summary in Hindi. प्रस्तुत यात्रा वृत्तांत में जापान के टोक्यो विश्वविद्यालय में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन का, जापान के लोगों का रहन-सहन, भाषा, सभ्यता, संस्कृति के अलावा वहाँ की प्राकृतिक छटा, ऐतिहासिक धरोहरें, किले, मंदिर, पुस्तकालय, मेट्रो ट्रेन इत्यादि की विस्तृत जानकारी दी गई है। टोक्यो में कलकत्ता नामक भारतीय रेस्तरां है। यहाँ दीवारों पर भारतीय चित्रकारी तथा भारतीय व्यंजनों की व्यवस्था है। सबसे पहले गर्म पानी पीने के लिए दिया जाता है। पानी के लिए जापानी भाषा में शब्द है मिजु। शालीनता जापानियों का गुणधर्म है। जापान के रेल स्टेशनों में हर काम पलक झपकते करना होता है। जापानी यात्री धक्का-मुक्की नहीं करते। हमारे देश की तरह महिलाओं के लिए, बुजुर्गों तथा विकलांगों के लिए सीटों का वर्गीकरण नहीं होता है। टोक्यो के पुस्तकालय में देश-विदेश की अनेक विषयों की पुस्तकें हैं। विद्युत चालित अलमारियों में पुस्तकें सुरक्षित रहती हैं। यह 170 किलोमीटर प्रति घंटा चलने वाली ट्रेन है। इसमें 16 डिब्बे होते हैं और 1300 यात्री सवार हो सकते हैं। टोक्यो और ओसाका के बीच छियासठ गुफाएँ हैं। किले को जो कहते हैं और जी का अर्थ होता है मंदिर। सन 1585 में सम्राट तोयोतोमी हिदेयोशी नामक सम्राट ने ओसाका का किला बनवाया था। किले के चारों ओर खाई और जलाशय है। प्रवेश द्वार पर विशाल फाटक है। यह किला जापानियों के संघर्ष का प्रतीक है। नारा का प्रसिद्ध मंदिर है तोदाईजी, जिसकी स्थापना 743 ई में हुई थी। मंदिर के अधिष्ठाता गौतम बुद्ध दाइबुत्सु हैं। काली व भूरी लकड़ी की स्थापत्य कला देखने लायक है। तोदाईजी से जुड़ा एक हिरन वन है। मंदिर से हिरनवन तक का रास्ता प्राकृतिक छटा से ओतप्रोत है। ऊंची पहाड़ी से नारा शहर का विहंगम दृश्य दिखाई देता है। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन में विश्वभर के हिंदी विद्वान आए थे। विशेषता यह थी कि जापान में हिंदी विद्वानों का एक बहुत बड़ा समूह है। वे हिंदी और उर्दू के विद्वान माने जाते हैं। भारतीय हिंदी साहित्य के अच्छे ज्ञाता माने जाते हैं।
सम्मेलन में कई पुस्तकों का लोकार्पण हुआ और जाने-माने कई विद्वानों को सम्मानित किया गया। जापानियों का हिंदी प्रेम देखते ही बनता था। सम्मेलन विश्वबंधुत्व का परिचायक था। जापान में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार होने से प्रायः वहाँ की सभ्यता, संस्कृति भारतीय संस्कृति से बहुत कुछ मिलती जुलती है। स्वभाषा प्रेम तथा स्वदेश भक्ति की सीख जापानियों से लेनी चाहिए।